यह जो चवन प्राश है ना यह त्रिफला चूंड से कई-कई गुना नीचा है अब पता नहीं कौन-कौन लोग उसी आंवले को इन तीनों का उपयोग करना सीख लीजे घर में हमेशा इसको डब्बे में बनाके पाउडर के रूप में रख लीजे अब आप कहेंगे इन तीनों को एक साथ खाएं आप अकेला आवला भी खा सकते हैं आवला तीनों दोश दूर करता है बात पित कफ और बहेडा तीनों आपकतवर यही फल है आवला हरडे बहेडा अब आपको आखरी एक छोटी सी बात कहें दू कि आप में से किसी को भी यह तकलीफ है कि आपके शरीर में मेद बढ़ा हुआ है मेद माने मास बढ़ा हुआ है बहुत लोग परिशान है मुटापा मुटापा मेद माने कफ खाये कब खाना है आपको रात को नहीं खाना है सबेरे खाना है जिनको भी मास बढ़ा है शरीर पर मेद बढ़ा है उनको अगर चाटना है इसको कम करना तो त्रिफला सबेरे खाना आवला सबेरे खाना आप त्रिफला नहीं खा सकते तो आवला ही खालीजे चार आवले ती तीन से चार आंवला जितना होता ये पेट में जाती रहे तो साल वर में आप देखोगे आप पहले से ज़्यादा स्लिम और ट्रिम हो जाएंगे और आवले के बारे में आजके जो वैग्यानिक कह रहे हैं आजके वो कहते हैं कि दुनिया का सबसे अच्छा एंटीआॉकसिडेंटल फल कोई है तो वो यह ये ये एंटी ऑक्सिडेंट मने जो ऑक्सिडेशन की क्रिया को कम करें और शरीर में हमेशा ऑक्सिडेशन चलता है ऑक्सिडेशन में उम्र कम होती है शरीर के हर अंग का च्छे होता है तो अगर उम्र बढ़ानी है और अंगों का च्छे बचाना है तो आवले से अच्छी कोई चीज देनिक जीवन में भोजन में इसको जरूर धारण करिए बागवटी जी कहते हैं कि जब त्रिफला खाएं आवले के बारे में तो वो कुछ नहीं कहते हैं त्रिफला खाएं तो तीन महीने लगातार खाने के बाद थोड़े दिन छोड़ देना तीन महीने तीन महीने नब्वे दिन खाके थोड़े दिन छोड़ देना बादे 15-20 दिन छोड़ देना फिर अगले तीन महीने खा लेना फिर 15-20 दिन छोड़ देना फिर तीन महीने खा ल दिन ऐसा लगे का कमजोरी आ गई अगर बीच में छोड़ा नहीं तो छोड़ के खाना अब किसी व्यक्ति के लिए यह छोड़ने का समय है वो तीन महीने से थोड़ा पहले भी हो सकता है जादा भी हो सकता है इसलिए मैंने बीच का बताया तीन-तीन महीने करके छोड़ जी मात्रा कितनी मात्रा में बता देता है जिनको वजन कम करना है वजन कम करने के लिए त्रिफला यह आवले का उपयोक करना है तो आवला veloc三 से चार और त्रिफला हमेशा बड़ा टी स्पून एक तो छोटी चम्मच होती है एक थोड़ी बड़ी चम्मच तो एक चम्मच हाँ गुड के साथ सुबह नहीं तो शहद के साथ और जिनको रेचक के रूप में उपयोग करना पेट साफ करने के लिए आतों की सफाई करने के लिए वो रात को खाएं रात को भी आवला लगबग एक चम्मच लेकिन चोटी चम्मच कैसे खाना है गुड के साथ कैसे मिलाएं आवले का चून आपके पास है थोड़ा गुड ले लो चून और गुड को ऐसे हाथ से मसल दो वो लड़ू जैसा हो जाएगा गुड उसको मैं समा लेगा फिर गुड खा लो पीछे से थोड़ा दूद पीलो मैंने आपको कहा था कि बागवटी जी कहते हैं कि दूद एक ही चीज़ के साथ पिया जा सकता है वो है आवला क्या कहते हैं बहड़ा को तानी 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 आप ऐसा करिएगा ये प्रदीप भाई की दुक तो आप सब पहेंचाने हैं जी हरड़ा को कड़का बोलते हैं हरड़ा को कड़का बहड़ा को तानी काई बहड़ा को तानी काई आमला को पाल नेली काई आमला को पाल नेली काई या नेली काई सीधे कर दीजे ये तिनों है ये प्रदीप भाई ने एक सवाल पूचा है कि अगर हम वजन कम करने के लिए या मास कम करने के लिए खाना चाहते हैं तो दो बार खा सकते हैं बिलकुल नहीं एक ही बार के लिए नियम है सुबही सुबही आपके लिए सबसे अच्छा है जो बाजार में त्रिफला चुन मिलता है वो खा सकते हैं मेरी आपको एक विंती है बाजार का त्रिफला चून लाने से अच्छा है, बाजार से आवला लाना, बहेडा लाना, हरडे लाना, कूट पीस के अपने घर में बनाना, क्योंकि बाजार में कई बार बहुत सारी चीज़ें हैं, जो कॉमर्शलाइज हो चुकी हैं, और उनके असर अगर कम हुए तो आप बागवट को गाली देंगे, इसलिए रो मिटीरियल लाके घर में तयार करना, कूट पीस के, जी, आपने घुड की बहुत मरकवर पूरनता बताएं, परन्तो डाइबिटेस पेशन्स क्या करें उसके लिए, गुड आप डाइबिटेस में खाईए, भरपे टामले के साथ ख आप भगवान की दी गई जो शकर है, ईश्वर की दी गई शकर है, जूस में है, फल में, वो आपको शायद मालूम है या नहीं, शकर जो है न शुगर, इसके कई रूप है, एक है ग्लुकोज, एक है सुरुकोज, एक है फ्रक्ट्रोज, तो ये जो फल वगेरा की शकर है, ये fructrose form की ज़्यादा होती है और ये आसानी से digest होती है गुड की भी उसी category में आती है तो आप चीनी मत खाईए गुड खा सकते हैं शहद खा सकते हैं फल खा सकते हैं मीठे कोई भी फल खाने में तकलिफ नहीं है बशरते की त्रिफला खाते रहें थोड़ा त्रिफला लेते जिनको भी डाइबिटीज है वो भी त्रिफला का सेवन करें क्योंकि डाइबिटीज मैंने कहा ना बात का रोग है तो बात कम करेगा त्रिफला में तीनों चीज़े हैं जो वात नाशक हैं आमला हरडा वहेडा त्रिफला आपने कहा लेना है रात को और सुबक कब लेना च constipation दूर करना हो देखिए मैं अब थोड़ा बताई दूँ बवासीर अगर किसी को है ठीक करने के लिए त्रिफला लेना चाहते हैं तो रात को लें मूडवयाद पाइल्स जिसको काप कहते हैं हेमरोइड वो जब भी ठीक करने के लिए त्रिफला लें तो रात को लें को मास कम करना है कफ नाशक बीमारियां कफ से जुड़ी हुई बीमारियां तो सुबह खाने के बाद लेंगे रात को और सबेरे लेंगे खाने के पहले खाने के नहीं नाश्ते के भी पहले 40 मिनट नाश्ता करने से 40 मिनट पहले जी आपने बताया कि तिफला एक दो तीन के अनुपात में बणावें हैं तो हम आर्ब करी सब्ली ये तो ने क्म और आवले को एक-दो-तीन की अनुपारत में हम रखते हैं तो आवला ज़ादा है आप निश्चत रूप से जहें तीन मात्रा है आवला ज़ादा है आवला माने VitamnC का बंडार आवला माने Calcium का बंडार, आवला माने यह आवला माने वह भो जब तीन मात्रा का है, क्योंकि जो चीज पहले से बढ़ी है, वो और बढ़ाएगा, तो फिर हमने इसको कम कर दिया, हरडे और बहड़ा को बढ़ा दिया, तो सम हुआ, तो रिजल्ट तुरंत आ गया, तो ये रैडियेशन जैसे गंभीर बीमारियों में, कैंसर जैसे गंभी जितने लोग मोटे हैं, उतना कैल्शियम कम, तो कैल्शियम कम है, विटेमिन सी कम है, तो मैं आप से कहूंगा ही कि आवला तीन मात्रा में लोग, तो वो बढ़े, तो बाकी चीज़ें कम हो, मात्रा में बता देता, जिनको वजन कम करना है, वजन कम करने के लिए त्रिफला या आवले का उपयोग करना है तो आवला तीन से चार और त्रिफला हमेशा बड़ा टी स्पून एक तो छोटी चम्मच होती है एक थोड़ी बड़ी चम्मच तो एक चम्मच घुड़ के साथ सुबह नहीं तो शहद के साथ और जिनको रेचक के रूप में उपयोग करना पेट साफ करने के लिए आथों की सफाई करने के लिए वो रात को खाएं रात को भी आवला लगबग एक चम्मच लेकिन छोटी चम्मच कैसे खाना है गुड़ के साथ कैसे मिलाएं आवले का चूण आपके पास है थोड़ा गुड़ ले लो चूण और गुड़ को ऐसे हाथ से मसल दो वो लड़ू जैसा हो जाएगा गुड़ उसको अपने में समा लेगा फिर गुड़ खा लो पीछे से थोड़ा दूद पीलो मैंने आपको कहा था कि बागवटी जी कहते हैं कि दूद एक ही चीज़ के साथ पिया जा सकता है वो है आवला दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करके जाएं